हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि R O A R O paper leak का मामला बहुत तेज़ी के साथ वायरल हुआ था। ऐसे में अगर बात करते हैं क्या समीक्षा अधिकारी की परीक्षा दोबारा होगी, यहाँ पे दोस्तों एक नई नोटिस जो है या फिर नई विज्ञप्ति कह सकते हैं जो जारी हुई है, आखिर वो विज्ञप्ति किस संबंध में है आर ओ ए आर ओ से रिलेटेड, तो चलिए उसको सबसे पहले जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो विज्ञप्ति है वो जारी की गई है, वो कार्यालय उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से ये विज्ञप्ति जो है वो जारी की गई है। यहीं पर अगर बात करते हैं कि सर्वसाधारण को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा 11 फरवरी 2024 को आयोजित समीक्षा अधिकारी, सह समीक्षा अधिकारी या सहायक समीक्षा अधिकारी आदि की परीक्षा 2023 से संबंधित दोनों सत्रों के प्रश्न पत्रों के संबंध में कतिपय सूचनाएं वायरल हो जाने की शिकायत प्रिंट मीडिया एवं सोशल मीडिया के माध्यम से प्राप्त हो रही हैं। वहीं पर अगर हम प्रकरण की महत्ता एवं संवेदनशीलता के दृष्टिगत पूरी परीक्षा के वस्तुपरक विवेचना हेतु आयोग स्तर पर आंतरिक समिति का गठन किया गया है। यदि उक्त परीक्षा के प्रश्न पत्रों के वायरल होने के संबंध में किसी के पास प्रासंगिक प्रमाण पत्र या साक्ष्य या सॉरी प्रमाण है या फिर साक्ष्य है तो उसकी प्रति शपथ पत्र के माध्यम से, जिसमें उसका पूरा नाम, पूरा पता, ईमेल नंबर एवं आधार नंबर अंकित हो, ईमेल आईडी इतने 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 पर जो है दिनांक 2 मार्च 2024 तक प्रेषित कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये चीज़ बोली गई है कि अगर आपके पास ऐसी कुछ साक्ष्य हैं कि हाँ पेपर लीक हुआ है तो आप ऐसे ऐसी इस इस ईमेल पे आप अपना नाम, पूरा पता और मोबाइल नंबर, आधार नंबर, वो सारी चीज़ें जो है वो आप भेज सकते हो इस ईमेल आईडी पे। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि पेपर अगर लीक हुआ है तो यहाँ पे कौन ऐसा साक्ष्य देना चाहेगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर कि जो साक्ष्य दे रहा उसके ऊपर उल्टा, सुनने में ये भी आ रहा है कि जो साक्ष्य दे रहा है उसके ऊपर ही उल्टा केस कराया जा रहा है। तो ऐसे में कौन स्टूडेंट अपनी ज़िंदगी बर्बाद करेगा या फिर आने वाले समय में उसको और भी एग्ज़ाम देना है, तो इस वजह से कौन स्टूडेंट चाहेगा कि हम इसको भेजें और इसके बाद अपने ही ऊपर इल्ज़ाम लगवाएं या अपने ही ऊपर केस हम डलवाएं। तो ऐसे में स्टूडेंट कोई नहीं भेजना चाहेगा। तो ये एक आपको पता है कि जब इतनी इंटेलिजेंस है या फिर कह सकते हैं कि जब वो लोग नहीं पता कर पा रहे, जब पुलिस नहीं पता कर पा रही है कि आखिर पेपर कब कैसे क्या लीक हुआ, सब कुछ दिख रहा है, उसके बाद भी नहीं पता कर पा रहे, तो ऐसे में स्टूडेंट तो नहीं भेजेगा। इस चीज़ तो आपको पता है, है ना। स्टूडेंट कौन स्टूडेंट अकेला चाहेगा कि हाँ भाई चलो हम भेज देते हैं, मेरे पास साक्ष्य है, ठीक है, कोई नहीं चाहेगा ऐसा, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों ये एक मनगढ़ंत कहानी भी हो सकती है कि हाँ आ, मतलब कि धीरे धीरे इस मुद्दे को धीरे धीरे डाउन कर दिया जाए, धीरे धीरे इस मुद्दा अपने आप ख़त्म हो जाएगा, जैसा कि आपको पता है, ठीक है। बाकी आज आपको पता है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में भी बहुत सारे अभ्यर्थी जो है वो गए होंगे, जिनका कुछ का तो पेपर चल रहा होगा, कुछ का शाम को पेपर भी होगा, ठीक है। तो ऐसे में आपको पता है कि कोई भी स्टूडेंट अपने अपने आप को नहीं चाहेगा कि मैं आखिर इस पे भेजूँ। अगर उसके पास गया भी होगा साक्ष्य या उसने उस पेपर को देखा भी होगा, पेपर से पहले देने से पहले भी अगर देखा हो तब भी वो नहीं भेजेगा, आपको पता है। और ऐसे में दोस्तों जिसके पास साक्ष्य गया है, यानी जिसने पेपर दिया है उसी के पास साक्ष्य गया है, तो अगर उसका पेपर अच्छा हुआ तब भी वो भेजना नहीं चाहेगा। तो ऐसे में आपको पता है तो, तो ये अपडेट था। बाकी यहाँ पे तो अगर हम पेपर दोबारा होने की बात करते हैं तो पेपर दोबारा बिल्कुल ना के बराबर चांस है, जैसा कि आपको पता है सीटेट में भी काफ़ी बवाल हुआ था, सीटेट अभी पेपर लीक वो ऐसा हुआ था, ऐसी संभावनाएं मिली थी, लेकिन यहाँ पे दोस्तों सी सी बी एस ई की तरफ से कोई जवाब आया? कोई जवाब नहीं आया, ठीक है। और यहाँ पे आपको पता है ये सारी चीज़ें तो अपने टाइम पे हो ही रही हैं, बाकी आपको सारी चीज़ें पता हैं क्योंकि बताने की ज़रूरत ही नहीं है। बाकी इस वीडियो को शेयर करिएगा दोस्त मित्रों के साथ। बाकी दोस्तों पेपर लीक के बारे में हम बात करें या फिर पेपर कैंसिल के बारे में बात करें तो पेपर कैंसिल ना के बराबर है, पेपर रद्द ना के बराबर है और होगा भी, ठीक है। इस वीडियो को शेयर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।